नमस्कार, मैं हूँ शालू बत्रा और आप देख रहे हैं Pal Pal. हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेश के सुशासन सहयोगियों को संबोधित करते हुए बड़े गर्व से कहा कि हरियाणा प्रदेश में पहला ऐसा राज्य है जहां नागरिक केंद्रों के माध्यम से प्रदेश के नागरिकों को 400 से अधिक सेवाएं एवं योजनाएं एक ही छत के नीचे प्रदान की जा रही हैं। यही कारण है कि देश के अन्य राज्य हरियाणा को मॉडल मानकर यह सुविधाएं अपने नागरिकों को देने का प्रयास कर रहे हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल सुशासन एसोसिएट की बैठक को संबोधित करते हुए यह जानकारी दे रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश के लोगों को जानकारी एक ही छत के नीचे देने का सबसे अधिक लाभ यह हो रहा है कि उन्हें किसी भी कार्य के लिए जगह जगह विभिन्न विभागों में नहीं जाना पड़ रहा। उन्होंने कहा कि एक ही प्लेटफॉर्म अथवा ऑनलाइन पर यह सेवाएं दी जा रही हैं, जिनमें ऑनलाइन आवेदन, ऑनलाइन स्टेटस ट्रैकिंग तथा उसकी स्थिति के बारे में संबंधित व्यक्ति को एसएमएस, समीक्षा डैशबोर्ड अधिकारियों एवं कर्मचारियों की सूचना देना शामिल है। मुख्यमंत्री ने बताया कि अंत्योदय भवन में क्रमशः 560 से 720 व्यक्ति आ रहे हैं। बैठक में उन्होंने सक्षम हरियाणा की चर्चा करते हुए यह भी जानकारी दी कि 18 खंडों को सक्षम घोषित किया जा चुका है तथा 16 खंड सक्षम घोषित होने वाले हैं, जिसके अंतर्गत वर्ष 2019 तक 80 प्रतिशत बच्चों को हिंदी एवं गणित में ग्रेड की योग्यता पर लाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। देखिए Pal Pal की यह खास रिपोर्ट।